दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। is video में हम आपको बताने वाले हैं कि Paytm Payment Bank का zero balance savings account आप वीडियो कॉल की मदद से कैसे खोल सकते हैं। आप is video के अंत तक जरूर बने रहे क्योंकि is video में पूरा इन्फॉर्मेशन हम आपको देने वाले हैं कि आखिर यह Paytm Payment Bank का zero balance savings account आप video call KYC verification complete करवा के कैसे खोल सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि इससे पहले एक दो दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया है और आप लोगों को मैंने सूचित करा दिया है कि आप लोग जो है Paytm wallet का फुल kyc अब वीडियो कॉल की मदद से बड़े ही आराम से कर सकेंगे। उस वीडियो में हमने आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दे रखा है। अगर आप वह वीडियो नहीं देखे होंगे तो is video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सबसे ऊपर लिंक दे दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब उस वीडियो के नीचे काफ़ी सारे कमेंट भी आए हुए थे कि क्या यह वॉलेट की फुल kyc कंप्लीट करने के बाद हम लोग Zero balance savings account जो Paytm Payment Bank का है क्या हम लोग उसे ओपन कर सकेंगे या फिर ओपन नहीं कर सकेंगे। आखिर यहाँ पर बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था तो मैंने भी सोचा सोचा कि चलो एक वीडियो बनाकर आप लोगों के सामने बता देता हूँ कि कैसे आप लोग अपना savings account ओपन कर सकते हैं। दोस्तों सामान्यतः हम आपको बता दें कि अगर आप Paytm Payment Bank का savings account ओपन करना चाहती हैं तो सबसे पहले आपको अपना Paytm wallet का फुल kyc कंप्लीट करना होगा। हम आपको बता दें कि Paytm Payment Bank के savings account ओपन करने के लिए आपको फुल kyc करने की ज़रूरत पड़ता है और इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यानी कि आपको जो है नियर बाई सेंटर वगैरह जाने की ज़रूरत नहीं है, अपॉइंटमेंट बुक करने का ज़रूरत नहीं है। बस आप लोग क्या करो कि अपना Paytm wallet एप्लीकेशन ओपन करो। ओपन करने के बाद यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शंस में जाओ या फिर kyc वाले ऑप्शंस में जाओ। वहाँ पर kyc पर क्लिक करके उसके बाद आप लोग देखो कि आपको वहाँ पर वीडियो कॉल की kyc वाला फैसिलिटी यहाँ पर आपके अकाउंट पर अवेलेबल है या फिर नहीं है। फिलहाल हम आपको बता दें कि पेटीएम की तरफ से जो ये फैसिलिटी निकाला गया है वो कुछ ही अकाउंट पर निकाला गया है। धीरे धीरे करके अगर आपके अकाउंट पर यह वीडियो कॉल kyc की ऑप्शंस नहीं आ रहा है तो आप जो है कुछ दिन वेट कर लीजिए, आपके अकाउंट पर भी यह ऑप्शंस जल्द उपलब्ध कराया जाएगा। सबसे पहले आप लोगों को पता होगा कि Paytm wallet की kyc जो कि मिनी kyc से आप लोग अकाउंट ओपन करते हैं और इसे फुल kyc में बदलने के लिए आप लोग क्या करते हो कि पेटीएम का जो kyc पॉइंट है वहां पर आप जाते हो या फिर अपॉइंटमेंट को बुक करते हो। लेकिन अब जो है आप अपने आधार ओटीपी के मदद से kyc यहां पर कंप्लीट करके उसके बाद वीडियो कॉल के मदद से kyc करवा सकते हो, जिससे आपका वॉलेट अकाउंट फुल KYC में बदल दिया जाता है। अब आप लोग यहाँ पर सोच रहे होंगे कि क्या हमें वहाँ पर आधार नंबर एंटर करने का ज़रूरत पड़ेगा, क्या हमारे पास जो है आधार कार्ड के साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वह उपलब्ध होना चाहिए, क्या ओटीपी आएगा आधार कार्ड जब हम एंटर करेंगे, तो ये सारा चीज़ें हम क्लियर कर देते हैं। देखिए, Paytm wallet की फुल KYC के लिए जब आप वीडियो कॉल के लिए रेडी होते हो तो इससे पहले आपको वहाँ पर आधार कार्ड नंबर एंटर करना होता है और आधार कार्ड के साथ कोई ना कोई मोबाइल नंबर आपका लिंक होना चाहिए, जिससे आधार वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजा जाए। जब वह ओटीपी आ जाता है आपके नंबर पर तो आप वहां पर ओटीपी डालकर आप अपने आधार कार्ड को वेरीफाई कर लेते हो। उसके बाद आपको KYC डिटेल में कुछ इन्फॉर्मेशन डालनी होती है, जो इन्फॉर्मेशन आपका नाम, उसके बाद जो भी आपका डिटेल एड्रेस वगैरह है या फिर पैन नंबर वगैरह है वो आपको वहां पर डालना होता है और उसके बाद आप जो है वीडियो कॉल वेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो। सबसे पहले आपको आधार नंबर एंटर करना पड़ेगा, आधार ओटीपी आएगा, उसके बाद आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा, उसके बाद ही आप वीडियो कॉल वेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो। जब एक बार वीडियो कॉल वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद दो से तीन वर्किंग डेज में आपका जो Paytm wallet का फुल KYC है वह कंप्लीट कर दिया जाता है। अब सवाल आता है कि क्या हम लोग अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जो saving account है वह ओपन कर सकते हैं Paytm payment bank का या फिर नहीं। तो दोस्तों, जब आपका वॉलेट का फुल KYC कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप जो है बैंक वाला ऑप्शंस पर क्लिक करके बड़े ही आराम से आप जो है saving account के लिए अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर मैं बता दूं कि आपका अप्रूवल भी मिल जाता है और अकाउंट ओपन भी हो जाता है। आपको यहाँ पर फिजिकल वेरिफिकेशन का जरूरत नहीं पड़ता है, जहां तक मेरे जानकारी के मुताबिक हम आपको यह जानकारी दे रहे हैं। साथ ही साथ आप लोगों को पता होगा कि Paytm payment bank के saving account पर आप जो है मैक्सिमम लोगों को वीज़ा कार्ड मिलना स्टार्ट हो चुका है। तो हो सकता है कि आप लोग अपना अकाउंट ओपन करोगे तो आपको रुपे कार्ड के बदला में वीज़ा कार्ड भी मिल सकता है, या फिर अगर आपका किस्मत अच्छा नहीं रहा तो आपको जो है रुपे कार्ड भी मिल सकता है। तो इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ हमने बता दिया है। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और यदि आपको पता नहीं है कि Paytm payment bank का saving account ओपन करने के वक्त हमें कौन-कौन से प्रोसेस को फॉलो करना पड़ता है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे ऊपर हमने लिंक दे दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वह वीडियो देख सकते हैं और बड़े ही आराम से आप जो है अपना savings account Paytm payment bank का saving account ओपन कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। इस वीडियो से जुड़ी कोई भी सवाल हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।